नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे assistant chemist का जीके सेक्शन, जिसका पोस्ट कोड है 871। तो चलिए शुरू करते हैं जीके सेक्शन, और जितने भी मैं आपको आंसर बताऊंगा सारे के सारे आंसर होंगे प्रोविजनल आंसर की के अकॉर्डिंग। तो ये है आंसर की assistant chemist की पोस्ट कोड 871 और ये है सीरीज़ ए। तो एग्ज़ाम हुआ है इकतीस जनवरी 2021 को। तो चलिए शुरू करते हैं जीके सेक्शन। तो पहला क्वेश्चन है, the first chairman of Himachal Pradesh public service commission was. तो हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो 121 का जो आंसर है option A lieutenant general K S Katoch. Next question है, हिमाचल प्रदेश के कौन से ज़िले की सड़क लंबाई सबसे ज़्यादा है? तो 122 का है option D Kangra. Next question है कि जनगणना 2011 के अनुसार किस जिले की दशकीय वृद्धि दर सबसे कम है? तो 123 का जो आंसर है option B Lahaul Spiti. Next question है, तेंतु का जोत कुल्लू को हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश के किस जिले से जोड़ता है? तो 124 का जो आंसर है option D Kangra. Next question है, कुनिहार घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो 125 का जो आंसर है ऑप्शन सी सोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे हिमाचल प्रदेश का मिनी स्विट्जरलैंड कहते हैं? तो किसको कहा जाता है हिमाचल प्रदेश का मिनी स्विट्जरलैंड? तो 126 का आएगा option B Khajjiar. Next question है, क्योंथल राजसी राज्य की स्थापना किसने की? तो 127 का है ऑप्शन ए गिरिसेन। तो क्योंथल राजसी राज्य की स्थापना की थी गिरिसेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कामरू किला हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? तो 128 का जो आंसर आएगा ऑप्शन बी सांगला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 129, तो 129 है कि जहांगीर ने किस वर्ष में कांगड़ा किले को जीता? तो इसका जो आंसर दिया गया है 129 का ऑप्शन ए दिया गया है 1620। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिमला शिमला की यात्रा करने वाला प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो 130 का जो आंसर दिया गया है option D Lord Amherst. Next question है, which of the following is not a national park? तो निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान नहीं है? तो ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क भी है, पिन घाटी नेशनल पार्क भी है और सिंबलवाड़ा भी है, लेकिन कुगती जो है नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुम्मा जल विद्युत परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो 132 का जो आंसर है option A Yamuna. Next question 133 कौन सा हिमाचल प्रदेश का विंटर स्पोर्ट्स कैपिटल है? तो 133 का जो आंसर दिया गया है ऑप्शन ए कुफरी। तो फ्रेंड्स इसकी जीके सेक्शन की जो आपको pdf डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ में answer key की answer key की भी pdf आपको नीचे मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश में कौन से जनजातीय समुदाय द्वारा जो है डांडरा लोक नृत्य किया जाता है, डांडरस लोक नृत्य किया जाता है? तो 134 का है ऑप्शन सी गद्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर सारी मेला मनाया जाता है? तो इसका जो आंसर है 135 का जो आंसर दिया गया है ऑप्शन सी नग्गर में। कौन सी आ, सारी यात्रा, तो सारी यात्रा मेला कहाँ लगता है? नग्गर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना वायरस महामारी के संचालन के मुद्दे के कारण किस देश ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ अपने संबंध समाप्त कर दिए हैं? तो 136 का आंसर दिया गया है option B USA. Next question है, कौन सा देश वित्तीय वर्ष 2019-20 के दौरान भारत में एफडीआई का सर्वाधिक स्रोत था? 137 का आंसर दिया गया है option C Mauritius. Next question है, भारत भारत के किस एसोसिएशन ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा निर्यात पर डिजिटल शिखर सम्मेलन आयोजित किया था? तो 138 का है option A C I I. Next question है, किस राज्य ने हाल ही में कुशल प्रवासी कामगारों के लिए रोजगार सेतु योजना प्रारंभ की है? तो 139 का जो आंसर है option C Madhya Pradesh. Next question है, हाल ही में समाचारों में रही चंबा टनल का उद्घाटन किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हुआ है? तो चंबा टनल कहाँ पे है? 140 का है आंसर दिया गया option D Uttarakhand. Next question है, तो रीजनिंग के क्वेश्चन है तो मैं डायरेक्टली आपको इसका आंसर बताता हूँ कि 141 का जो आंसर दिया गया है option B thirteen. Next question है 142, तो 142 का जो आंसर दिया 142 का जो आंसर दिया गया है option C three. Next question है 143, तो 143 143 का जो आंसर दिया गया है option B 10 metre west. Next question 144, तो 144 का जो आंसर दिया गया है ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन 145, तो 145 का आंसर दिया गया है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी स्थल है? तो 146 का जो आंसर है ऑप्शन डी, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम जैन प्रथम जैन प्रथम जैन संगीति किस स्थान पर आयोजित हुई थी? तो 147 का जो आंसर है option A Pataliputra. Next question है कि किसे 40 निष्ठावान गुलामों के समूह का गठन किया जिसे तुर्कान चहलगानी कहते हैं? तो किसने किया था ये? 148 का जो आंसर है ऑप्शन बी इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलु वंश का महानतम शासक था, तो कौन था? 149 का जो आंसर दिया गया है option C Krishnadeva Raya. Next question है, प्लासी की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी सत्रह सौ सत्तावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों की ओर लो, वेदों की ओर लोटो नारा किसने दिया था? किसका आदर्श वाक्य था ये? तो 151 का है ऑप्शन बी दयानंद सरस्वती का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कन्वर्जेंट प्लेट्स हैव, तो अभिसारी परतों में होता है, तो इसका जो 152 का आंसर दिया गया है option C destructive margins. Next question है, सहारा मरुस्थल किस क्षेत्र में स्थित है? तो 153 का है option B North Africa. Next question है, लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? 154 का जो आंसर है ऑप्शन ए गोमती नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 155, Kalpakkam nuclear power station Bharat के किस राज्य में स्थित है? तो 155 का जो है ऑप्शन डी तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 156, तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद वित्तीय आपातकाल से संबंधित है? तो 156 का जो आंसर है ऑप्शन सी आर्टिकल 360। नेक्स्ट क्वेश्चन है 157, तो who was the first vice president of India? तो भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो 157 का जो आंसर है option A doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Next question है, लोकसभा की अधिकतम संख्या कितनी है? तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ ऑफ लोकसभा कितनी है? 158 का आंसर आएगा ऑप्शन डी आएगा 552।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? तो 159 का जो आंसर आएगा ऑप्शन सी, लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो 160 का आंसर है option A, president. Next question है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? 161 का आंसर है option B, Geneva. Next question है कि कौन सा अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? तो 162 का ऑप्शन ए, विक्रय कर। नेक्स्ट क्वेश्चन 163, तो 163 का जो आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 164, तो 164 का जो आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 165, तो 165 का है आंसर ऑप्शन जो है इसका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 166, तो 166 का जो आंसर है option D, to find faults with others. Next question 167, तो 167 का जो आंसर है आशातीत में समास कौन सा है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन ए तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन 168, तो इसका जो आंसर है सुंदर का भाववाचक संज्ञा क्या है? तो 168 का आंसर है ऑप्शन बी सुंदरता। नेक्स्ट क्वेश्चन है 169, तो कर्म का विशेषण है, इसका आंसर है ऑप्शन डी कर्मठ। और नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन कि चाल में प्रत्यय क्या है? तो 170 का है ऑप्शन डी। तो आंसर की में इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन डी दिया गया है अ। तो आप देखते हैं चाल, तो शायद इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन सी आएगा ल, क्योंकि जब भी HPSSC अपनी जो है प्रोविजनल आंसर की जारी करता है तो इसमें लगभग तीन या चार क्वेश्चन जो होते हैं लगभग उन्होंने गलत दिए ही होते हैं। जो बाकी जो आंसर गलत दिए होते हैं वो फाइनल आंसर की में सही कर दिए जाते हैं।